अभी वार्ड संख्या अड़तीस में आए हुए हैं। पिछले बार राजेश जी खुद जो है चुनाव मैदान में थे, लेकिन इस बार पत्नी हैं नीतू झा, वो चुनाव मैदान में है। तमाम मुद्दे पे बातचीत करेंगे। सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है Nation Tv Bihar पे आपका।
धन्यवाद।
चुनाव दो दो बार लड़े हैं, लेकिन दोनों बार जनता जो है फुल वोट करके जिता नहीं पाई। क्या मुद्दा यहाँ पे रहा जिसकी वजह से चुनाव हारते चले गए दो बार, क्या कहेंगे आप सर?
मुद्दा क्या मतलब हम चुनाव हार करके भी कभी मतलब हार महसूस नहीं किए हम हम तो हमेशा जो है जीत महसूस किए हैं। हाँ ठीक है, सफलता हमें नहीं मिली, लेकिन कभी हम हार महसूस नहीं किए और कभी किसी से मुंह नहीं मोड़ा। और आज के डेट में हमको जैसा अनुभव फील हो रहा है कि वन साइडेड होकर के समाज हमको और मतदाता हमको मत देने के लिए तैयार हैं। वैसे तो हमारी पत्नी अभी कैंडिडेट हैं, लेकिन हमारे ही मतलब इस पे हमारी पत्नी के साथ सहयोग करने के लिए तैयार हैं और इस बार उम्मीद है, पूरी उम्मीद है कि सबका साथ मिलेगा और हमें सेवा का मौका मिलेगा। वैसे तो सेवा हम हमेशा करते आए हैं, नहीं पद पर रहते हुए भी, लेकिन फिर भी सरकारी लाभ जो है वह जो है अपने हाथ के द्वारा, अपने इच्छा के द्वारा शायद इस बार हम दे पाएँ। भी सरकारी योजनाएं आएगी वो हर को मतलब देना मेरा काम होगा। और पीछे के जो भी वार्ड कमिश्नर रहे हैं उनसे हमको कोई शिकवा शिकायत नहीं है। उसका शिकवा शिकायत अगर समाज को होगा तो समाज ही हिसाब लेगी। आगे हम अच्छा से अच्छा कर पाएँ, यही हमारी तरफ से जो है सो आशा है और लोग रखें।
अच्छा, एक चीज़ और है कि वोट कहीं ना कहीं से डिवाइड भी हो जाता है वक्त पे, और साथ ही राजनीतिक समीकरण जो है चुनाव के वक्त बदल जाता है। पिछले बार आपका बहुत ज़्यादा माहौल था और आप जीतते जीतते हार गए थे, उस वक्त का माहौल अलग था और अब चूँकि 2022 वाला माहौल कुछ अलग दिखाई दे रहा है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि वोट जो है दो पार्ट में बंट जाता है, तो इस बार आपको क्या लगता है दोनों पार्ट से वोट जो है मिलेगा?
हमें दोनों समाज को लेकर के हम चल रहे हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि दोनों समाज से, मतलब हिंदू और मुस्लिम दोनों धर्म दोनों धर्म के समाज से मुझे सहयोग प्राप्त होगा और यह मेरा मतलब पूरा उम्मीद है।
मुस्लिम समाज के लिए आपने आज तक क्या किया अगर देखा जाए तो, चूँकि मुस्लिम समाज जो है वोट फिक्स रखते हैं, उन्हीं को देना है, तो ऐसा कुछ है जिसकी वजह से वोट जो है आपके इधर आकृष्ट हो?
धर्म के नाम पर तो हमने कुछ नहीं किया, अपने हाथ से धर्म के नाम पर कुछ नहीं किया, लेकिन समाज को जोड़ने का काम जरूर किया है। बहुत सारी पंचायतें के द्वारा जो है सो उनका समाधान किया है हमने।
और यही सब मुझे मतलब लाभ लाभ हाँ लाभ लोग देंगे और हमें मौका देने का मतलब अवसर उनको भी मिला है और हमें भी है उनसे मौका लेने का। हम इस वार्ड को ए, मतलब एक कमेटी के द्वारा चलाना चाहते हैं। जीतने के बाद एक पूरे समाज से एक कमेटी का निर्माण हम करेंगे, हर समाज के आदमी को उसमें रखेंगे और उसके द्वारा संचालन हम करेंगे, जो कि हमें सहयोगी के रूप में वो लोग साथ दें।
चुनाव जीतती हैं आपकी वाइफ तो सबसे पहले शुरुआती दौर में क्या करवाइएगा वार्ड में?
जल निकासी, रोड, लाइट, पानी की व्यवस्था, पेयजल और ढेर सारी समस्या, जो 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 सामने समस्या आएगा लोगों का वो पूरा कराना।
पब्लिक से उम्मीद है कि दो बार जिस तरीके से हुआ इस बार बेड़ा पार लग जाएगा।
हाँ बिल्कुल, आशा तो है, वैसे मालिक तो जनता है।
चुनाव जो है मैदान में आई हैं, जनता का क्या रिस्पांस मिल रहा है, क्या कहेंगी आप?
जनता का तो जनता समय पर बतलाएगी कि वो हमें क्या देना चाहती है, लेकिन मेरे पति जो है बीस साल से समाज सेवा कर रहे हैं। चाहे जीते या हारे, ये पब्लिक के हाथ में है। पब्लिक हमारे साथ जो भी व्यवहार करे, हम लोगों को सहर्ष कबूल है उनका व्यवहार। वो हमारे लिए जो उचित समझे करें। हम लोग सिर्फ़ यही कहेंगे कि बस हम लोग को एक बार वो मौका दे। उस मौके का मतलब सही हम उठाना चाहते हैं कि पब्लिक भी खुश हो और हम लोग को भी अच्छा लगेगा समाज सेवा करके। बस यही सब पब्लिक बस एक बार मौका दे दे ताकि हम लोग को भी हो जाए। बाकी जितनी समस्याएँ पब्लिक की होगी, वो सब हम लोग को देखना है, हम लोग को अपने स्तर से उसमें सुधार लाना है। जो भी समस्या उनका होगा, लाइट हो, पानी हो, जो भी हो, जितनी भी समस्याएँ हो। सिर्फ़ हम यही कहना चाहेंगे कि एक मौका हमें दे कर देखे, बहुत आशा है हम लोग को पब्लिक से। अब ऐसे जीते हार जो करें, लेकिन फिर भी हम लोग समाज सेवा करते ही रहेंगे, उससे पीछे नहीं हटेंगे।
शुक्रिया। खबरों का सिलसिला Nation Tv Bihar पे नगर निकाय चुनाव को लेकर लगातार कवरेज जारी है। चुनाव का भी जस्ट चुनाव भी होने हैं। प्रथम चरण में नगर परिषद नगर पंचायत में जो है चुनाव होने हैं, दूसरे चरण में जो है नगर निगम में चुनाव होने हैं। तो नगर परिषद का क्या कुछ प्रारूप है हाजीपुर में, खासकर जिस तरीके से 45 वार्ड यहाँ पे बने हैं और सारे प्रत्याशी चुनाव मैदान में हैं। हालांकि चुनाव का जो प्रचार अभियान था आज रूप से शुरू हुआ है।